दोस्तों तो मैंने अभी अभी जो आपने अभी अभी जो वीडियो देखा है कि DU RECORDER की सेटिंग को कैसे मतलब यूज करते हैं, सेटिंग में क्या क्या मिलता है हमें। तो दोस्तों मैंने इस उस वीडियो को DU RECORDER में DU RECORDER में ही उसको एडिट किया था। तो DU RECORDER में एडिट आप कितने खूबसूरत तरीके से कर सकते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ कि उस वीडियो को मैंने कैसे एडिट किया था। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जो ऊपर आपको दिख रहा है ये इसमें जाएंगे और यहाँ जाने पे आपको एडिट वीडियो का ऑप्शन मिलेगा। आप एडिट वीडियो पर जब क्लिक करेंगे तब आपको अपना वीडियो सबसे पहला दिखेगा, तब जब आपने अभी-अभी उसको रिकॉर्ड किया हो। तो हम इसको यहाँ से एडिट में ले लेंगे। अब इसको क्या करेंगे दोस्तों, पहले तो देखिए ये आपको नीचे DU RECORDER का जो सिंबल है वो दिखेगा, तो हम उसको पहले कट कर लेंगे। तो उसको क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक कट हो जाएगा। उसके बाद अब आपको ये जो वीडियो है ऐसे लंबा है, तब यूट्यूब में इतना लंबा वीडियो चलता नहीं है, मतलब अच्छा नहीं लगता है। तो हम उसको क्या करेंगे कि यहाँ नीचे ये जो नीचे सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, ये सारे ऑप्शन में हम इसको लेफ्ट में करेंगे तो आपको ये क्रॉप का ऑप्शन दिखेगा। ये देखिए ये क्रॉप का ऑप्शन है, तो यहाँ से हम क्रॉप को क्लिक करके क्रॉप में चले जाएंगे। अब इसको हम क्या करेंगे कि अपने हिसाब से जितना अपने को लगे कि थोड़ा बहुत ये रहना चाहिए जितना, तो उतना हम इसको ले लेंगे। जैसे कि मैं इसको इतना ले लेता हूँ। आप इस, आप सब, आपको इसमें सिक्सटीन बाई नाइन का ऑप्शन भी मिलेगा। ये वाला देखिए सिक्सटीन बाई नाइन ऑप्शन क्या है कि यूट्यूब में आपको सिक्सटीन बाई नाइन का ही ऑप्शन यूज करना है। उससे आपका वीडियो बराबर यूट्यूब में जो यूट्यूब का जो फ्रेम रहता है उसमें बराबर बैठेगा। तो अभी तो अपना बहुत लंबा वीडियो है, हम यदि सिक्सटीन बाई नाइन करेंगे तो ये पूरा वो हो जाएगा, तो इसलिए पूरा मतलब नहीं आ पाएगा अच्छे से। तो मैं इसको फ्री में, फ्री वाला ऑप्शन से ही इसको कट कर लेता हूँ। तो इसके जैसे हम अपना इमेज कभी कभी फ़ोटो को क्रॉप करते हैं उसकी तरह आपका पूरा वीडियो क्रॉप हो जाता है। तो मैं इसको यहाँ से क्रॉप कर लेता हूँ। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा कि इसके बाद ये जो देखिए दोनों साइड जो ये जो जगह दिख रही है आपको, ये दोनों साइड जो जगह दिख रही है, इसको मैं क्या करूँगा कि साइड में कुछ इमेज लगा दूंगा, जिससे कि मतलब ये पूरा काला काला ना दिखे। तो इसके लिए हमको इधर नीचे ये जो नीचे सारे ऑप्शन है इसको लेफ्ट में जाना है। आ, तो इसमें अपने को मिलेगा ऐड इमेज का ऑप्शन, उसके बाद है स्पीड का, हाँ ये वाला ऑप्शन ये आपको चूज़ करना है। ये है कैनवास एंड बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड इसमें जाएंगे हम, तो इसमें यदि हम जाते हैं तो आपको यहाँ पे ये ऑप्शन दिखता है, तो ये आपको सिक्सटीन बाई नाइन वाला ऑप्शन चूज़ करना है। इससे क्या होगा कि आपका वीडियो सिक्सटीन बाई नाइन मतलब सोलह गुना नौ का वीडियो जो रहना चाहिए यूट्यूब के लिए वो आ जाएगा। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये देखिए ऊपर आपको दिख रहा है। तो अब, अब इसमें मैं बैकग्राउंड लगाता हूँ। तो बैकग्राउंड में देखिए बहुत सारे मतलब आप अपने गैलरी में जो आपके पास इमेज है वो भी यूज कर सकते हैं। और आप इस पर आपको आ, क्या बोलते हैं, इस पे आपको जो वीडियो पहले से है इसमें मतलब DU RECORDER में, तो उनका इमेज भी यूज कर सकते हैं, ये Copyright free होगा। तो मैं इसमें से कौन सा लूँ, चलिए ये ये वाला ले लेता हूँ, हरा वाला। तो ये देखिए साइड में ऐसा आ गया। तो इसके बाद अब मैं इसको क्या करूँगा, ये आपके पूरे वीडियो में ऐसा आएगा। उसके लिए आपको नीचे ये जो अप्लाई टू ऑल वाला है ये क्लिक रहना चाहिए। तो ये, ये पहले से इसमें क्लिक है, तो इसके बाद यहाँ पर आपको ओके कर लेना है, तो ये आपका सेट हो जाएगा। तो ये इसमें फिट हो गया। अब इसके बाद क्या करना है कि आपका जो ये जो साइड में जो ये जो जगह दिख रही है, ये जो जगह दिख रही है, तो इसमें आपको कुछ लिखना है तो वो भी आप लिख सकते हैं। जैसे आप अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं, आप चाहें तो कोई इमेज लगा सकते हैं, आप चाहें तो उसमें मतलब सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ये सब लिख सकते हैं। तो ये भी आप उसमें कर सकते हैं। तो चलिए हम अभी क्या करते हैं इसको कि आ, आपको थोड़ा मतलब आइडिया भी हो जाए उसके लिए ऐड सबटाइटल वाला ऑप्शन बताता हूँ। ये देखिए टी लिखा हुआ है, यहाँ पर आप सबटाइटल ऐड कर सकते हैं। तो इसको मैं क्लिक करता हूँ तो मुझे आ, ये ये जो नीचे आप देख रहे हैं, ये जो नीचे ये जो दिख रहा है, ये बता रहा है कि आपको यहाँ से प्लस करना है और ये पूरा वीडियो में आपका लेफ्ट में स्क्रॉल करते जाएंगे तो ये बताएगा। तो इसको मैं पहले प्लस कर लेता हूँ। अब इसमें मैं लिख देता हूँ knowledgeiscurrency. तो ये हो गया K N O W knowledge is C U R double R E N C Y. तो ये हो गया knowledgeiscurrency. तो इसको मैंने ऐसे लिख लिया। अब इस पे आपको क्या करना है कि आपको क्या करना है कि आपको ये कितने टाइम के लिए रखना है वो वो देखना है। तो ये वाला जो दिख रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको वो ऑप्शन देगा। तो ये देखिए, इसको आप ऐसे बढ़ा सकते हैं हाथ से स्क्रॉल करके। और दूसरी चीज़ ये कि ये जो है यहाँ पर आपका knowledgeiscurrency लिखा हुआ है तो उसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। कैसे? हम इसको इधर साइड में ऐसे करते हैं और इसका आपको यदि कलर बदलना है तो उसका कलर भी बदल सकते हैं। इसको यदि हम मैं इधर रखना चाहूँ knowledgeiscurrency तो इधर रख सकता हूँ। और इसका जो ये एडिट वाला बटन दिख रहा है, ये ये वाला बटन, तो उसको क्लिक करके मैं एडिट कर सकता हूँ। तो जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे अलग अलग जो फॉन्ट हैं वो दिखा रहा है। ये ये जो भी फॉन्ट मैं यूज करूँगा उस फॉन्ट में वो आ जाएगा। तो मैं मान लीजिए ये वाला कर लेता हूँ। फिर उसमें मैं कलर भी यूज कर सकता हूँ। तो अपना बैकग्राउंड लगभग ग्रीन कलर का है तो उस पर जो भी कलर अपने को अच्छा लगे वो कर सकते हैं। मैंने जैसे इधर आ, लाल कलर रख लेता हूँ, लाल फेवरेट कलर है तो नॉल इधर अपन लाल कलर रख लेते हैं। तो अब अब क्या होगा कि इसको आप जैसे बड़ा करना चाहें तो बड़ा भी कर सकते हैं, छोटा करना चाहें तो छोटा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही मतलब इसमें एडिटिंग करना बहुत सिंपल है और ख़ास बात है कि आपको कहीं भी watermark नहीं मिलेगा। और इसको आप कितने टाइम के लिए रखना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। ये करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करके देख लेना है कि वो कैसा दिखता है। तो चलिए वहाँ क्लिक कर लेते हैं। ये हो गया ये। तो आप इस वीडियो को मतलब आप बड़ा करके ऐसे देख भी सकते हैं कि कैसा दिख रहा है। तो ये वीडियो देखिए, ये पूरा मतलब आपको ऐसा दिखेगा। अब इसको मैं यदि प्ले इधर आपको ऊपर ये कोने में जो सेव का बटन दिख रहा है, यहाँ पर सेव का बटन चला जा रहा है, ये पेन चालू करते ही। तो ये जो सेव का बटन है यहाँ यहाँ पे आप उसको क्लिक करके इसको सेव कर सकते हैं। अब मैं बैक आ जाता हूँ, थोड़ा बहुत और एडिटिंग कर लेते हैं। अब इसमें और क्या कर सकते हैं, देखिए ट्रिम कर सकते हैं। ट्रिम करने का मतलब है कि ये वाला देखिए पहला ऑप्शन, ट्रिम करने का मतलब है कि आप इस वीडियो को कट करना चाहते हैं आगे और पीछे से।
तो मैं यदि इस ऑप्शन को चूज़ करता हूँ तो ये देखिए आप इसको ऐसा ऑप्शन देता है। आप इसको मतलब वीडियो को ऐसे रखना है, इतना ही रखना है। जैसे आगे आपने शुरू में जैसे हम वीडियो चालू करते हैं तो थोड़ा बहुत हम कैमरा चालू करने में ये सब करने में थोड़ा टाइम लग जाता है, तो हो सकता है तो ऐसे हम इसको कट कट कर सकते हैं। इसमें ट्रिम करने में एक दूसरा ऑप्शन भी है कि रिमूव मिडल भी कर सकते हैं। जैसे पूरे वीडियो में मुझे कहीं बीच में कुछ गलती हो गई है, मुझे उसको कट करना है, तो यहाँ से मैं उसको कट कर सकता हूँ। तो वैसे इस वीडियो में इस ऑप्शन की मतलब मुझे ज़रूरत नहीं है, तो मैं ये आ, स्किप करता हूँ। तो यहाँ से आप स्किप कर लेंगे। आ, इसके लिए इसको तो पूरा ही रखना पड़ेगा, पूरा वीडियो नौ पैंतालीस तक का है। तो आ, इसमें जाते हैं, ये पूरा नौ पैंतालीस है, तो ये हो गया। तो अपने को ट्रिम करना नहीं है। उसके बाद है ऐड म्यूजिक। तो ऐड म्यूजिक में जाके यहाँ नीचे देखिए, यहाँ प्लस करके आप अपने वीडियो में कोई भी म्यूजिक ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। उसमें क्या होता है कि आपके यदि फ़ोन में कोई म्यूजिक है तो वो भी आप यूज कर सकते हैं। ऑनलाइन भी आपको यहाँ पर म्यूजिक मिल जाएगा। तो म्यूजिक तो अपने नो, आ, क्या बोलते हैं, अपने जो एजुकेशनल वीडियो है उसमें ज़रूरत होती नहीं है। तो ये ऑप्शन भी अच्छा है, पर अपने लिए उतना काम का नहीं है जितना और लोगों के लिए। उसके बाद ऐड सबटाइटल तो मैंने बता ही दिया। मोज़ेक है, फ्रेम है। यदि आप वीडियो में अपने फ्रेम लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आप फ्रेम लगा सकते हैं। जैसे हम इसमें जाते हैं तो आपको पहले तो ऑनलाइन भी बहुत सारे इसमें फ्रेम होंगे। जैसे ये फ्रेम हमने चूज़ किया तो ये ऑटोमेटिक ऐसे लग जाता है। इस फ्रेम को चूज़ किया तो ऐसे लग जाता है, बहुत अच्छा दिखता है। आपको एक आध फ्रेम यूज कर लेते हैं तो वीडियो थोड़ा क्रिएटिव, थोड़ा मतलब उसका एडिटिंग अच्छा किया हुआ है, ऐसा व्यूअर को देखने में लगता है। तो आप इसका हो सके तो यूज कीजिए। ये हो गया, कोई भी एक अपना फ्रेम लगा सकते हैं। तो मैं तो वैसे ये सब नहीं लगाता हूँ फ्रेम और ये सब, तो इसके लिए नो फ्रेम पे क्लिक करके आगे बढ़ता हूँ। फिल्टर है, फिल्टर दोस्तों मैं फ़िल्टर यूज करता हूँ। फ़िल्टर में ज़्यादातर जैसे आप इसमें से कोई भी फ़िल्टर आप ऐसे आपको जो भी पसंद है इस पे से आप क्लिक कीजिएगा तो आप फ़िल्टर ले सकते हैं। मैं ज़्यादातर आर्ट वाला एक फ़िल्टर है, ये क्रायोन वाला, ये यूज़ करता हूँ। इसमें क्या होता है कि जो बोर्ड पे लिखा होता है वो हाईलाइट हो जाता है। तो जो DU Recorder से स्क्रीनिंग वाला वीडियो है उसमें सब फ़िल्टर की भी कोई ज़रूरत है नहीं, तो इसमें भी मैं नॉन कर देता हूँ।
उसके बाद है ऐड इमेज। तो ऐड इमेज वाला मैं एक बता देता हूँ आपको। ये देखिए यहाँ पे ऐड इमेज का ऑप्शन है, ये बहुत खूबसूरत ऑप्शन है। आप जो भी पढ़ा रहे हैं उसके रिलेटेड कोई भी इमेज डाउनलोड करके आप लगा सकते हैं। तो ये देखिए आप मतलब आपको कहाँ इमेज लगाना है, मान लीजिए पा यहाँ पे इमेज लगाना है मुझे, यहाँ लगाना है, तो मैं यहाँ पर जाके फिर प्लस करता हूँ। तो मेरी गैलरी में जो भी इमेज है उसमें से मैं कोई भी एक इमेज सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो जैसे कि एक ये ये वाला इमेज मैंने सिलेक्ट किया, तो ये इमेज को मैं कहीं भी फिट कर सकता हूँ। इसको देखिए ऐसे साइड में लगा सकता हूँ कि जैसे knowledgeiscurrency का कोई दूसरा वीडियो है तो उसके उसका भी मैं लगा सकता हूँ। तो अभी इसकी भी कोई ज़रूरत है नहीं। और इसमें दूसरी बात यह है कि आप यदि ये नीचे ऑल इमेज वाला ऑप्शन है इसको चूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है कि आप आ, आपके गैलरी में मतलब जो भी जहाँ पे भी इमेज होगा वहाँ से आप इमेज को ला सकते हैं। तो जैसे मैं ये कवर वाला कवर वाला है, इसमें एक मेरा ये knowledgeiscurrency लिखा हुआ इमेज है, तो मैं इसको यदि इधर कहीं पे भी मतलब छोटा सा लगाना चाहूँ दस पाँच सेकंड के लिए तो मैं इसको लगा लगा सकता हूँ। तो इसकी वैसे ज़रूरत नहीं है, पर आप लोगों को देखने के लिए चलिए मैं लगा ही देता हूँ इसको। इसका अपन टाइम ऐसे बढ़ा सकते हैं कि उसको कितना सेकंड रखना है। ये देखिए इसमें एक अच्छी चीज़ है, यदि आप उसको पूरे वीडियो में रखना चाहते हैं तो आप और कितने मिनट रखना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसको चेंज कर सकते हैं। तो उससे क्या होता है कि वो पूरे वीडियो में या कहीं ऐसे सेट करना है तो वो आ जाता है। तो ये हो गया इमेज। उसके बाद और अच्छी चीज़ एक और है कि आप इंट्रो और आउट्रो भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए इंट्रो आउट्रो। अब इससे क्या होता है भाई, तो देखिए मैं इस पे आपको जाके बताता हूँ। आप यदि इंट्रो आउट्रो में जाते हैं तो आप जैसे कि ये आपको पहले यहाँ पे सिलेक्ट करना है इंट्रो, तो इंट्रो में जाएंगे तो आप आपको यहाँ नीचे ऑप्शन दिखेंगे। तो इसमें से मान लीजिए मैं ये वाला ले लेता हूँ। तब इसमें मैं वीडियो का टाइटल डाल सकता हूँ, जैसे कि how to use DU recorder, और उसके नीचे मैं डिस्क्रिप्शन लिख सकता हूँ। तो इस तरह से मैं अपना इंट्रो और आउट्रो डाल सकता हूँ। देखिए अब कौन सा मैं यूज करूँ, चलिए एक यूज करके भी बता देता हूँ। ये वाला मान लीजिए यूज करते हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर वीडियो का टाइटल ये सब एडिट कर देना है। उसके लिए मैं वहाँ पे यदि सिलेक्ट करूँगा वीडियो टाइटल तो उसकी जगह मैं अपना लिख सकता हूँ how how to use DU Recorder. एक मिनट, ये हमारा इंग्लिश चल रहा है, हिंदी चल रहा है, DU RECORDER. तो और उसका नीचे इधर देखिए डिस्क्रिप्शन भी दिया है। तो इसमें जैसे अपन को से, सेटिंग सेटिंग के बारे में मैंने बताया है तो वो लिख सकते हैं। अब इसमें है वीडियो मेकर, तो वीडियो मेकर में आप अपना नाम लिख सकते हैं, जैसे हेमनंदन है, knowledgeiscurrency है, तो ये कुछ भी आप लिख सकते हैं। तो यहाँ से आपका ये how to use DU recorder करके ये आपका सेट हो जाता है। तो ये अपन ने कर लिया। और उसी तरह आप उसमें आउटरो भी डाल सकते हैं। आप इसको देखना चाहें तो ऐसे देख सकते हैं। जैसे मैंने वीडियो चालू किया तो ये शुरू में आएगा और उसके बाद ऑटोमेटिक चला जाएगा ये। उसके बाद है कि आप उसमें कहाँ गया ये इंट्रो आउट्रो, तो इंट्रो आउट्रो में जाके आप ये देखिए ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं तो आपका जो भी आएगा वो आउट्रो होगा। आउट्रो मतलब कि आपका जो वीडियो ख़त्म होता है वो टाइम पे जो आता है उसको आउट्रो बोलते हैं। तो इसमें से कोई भी एक सिलेक्ट करके आप आउट्रो भी बना सकते हैं। आउट्रो में आपको क्या करना है, जैसे थैंक्स लिखा हुआ है और उसके बाद आपको मैं यहाँ पे अपना ईमेल अकाउंट डाल देता हूँ। थैंक्स में thanks for watching, call eight four six zero six zero two nine four one two nine. ये मेरा पर्सनल नंबर है, मैंने पिछली वीडियो में भी दे रखा है और इसमें भी दे रहा हूँ। आप कभी भी मतलब कॉल कर सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप पर कहीं मैसेज भी कर सकते हैं आप, और ईमेल भी कर सकते हैं आपको कोई एडिटिंग में प्रॉब्लम आ रही है तो। तो ये भी अपन रख लेते हैं आउटरो। तो ये अच्छा हो गया। चलिए आ, और आपको क्या बताऊं, स्पीड का, स्पीड का भी बहुत ज़रूरी है। ये देखिए स्पीड है, तो यहाँ पर आपको मतलब वीडियो कितना फास्ट करना है, स्लो करना है, वो आप कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ये भी बता देता हूँ। आप जैसे स्पीड में जाते हैं तो आपको जैसे पूरा वीडियो आपने सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद मतलब आपको वो बोलेगा कि आपको डबल करना है, ट्रिपल करना है।
आपको ये देखिए, ये यहाँ पे आप इसको यदि डबल करते हैं तो डबल स्पीड में हो जाएगा। आप इसको वन बाई फोर्थ भी करना चाहते हैं तो ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। तो हमने तो इसको स्पीड में कुछ किया नहीं है तो इसको हम स्पीड वन ही रखते हैं। तो ये भी हमको लगता है कि ज़रूरत पड़ेगी नहीं, लेकिन फिर भी आप कर सकते हैं। व्लॉग वालों को ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो वो व्लॉग वाले करते हैं। उसके बाद क्या है भाई, तो रोटेट का ऑप्शन है। आप मतलब वीडियो को रोटेट करना चाहें तो रोटेट भी कर सकते हैं। तो देखते हैं रोटेट, तो रोटेट पे यदि क्लिक करता हूँ, ये देखिए 90 डिग्री पे वीडियो रोटेट होते जा रहा है। तो इसके बाद वापस सीधा हो गया, तो आप रोटेट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से स्प्लिट है, स्प्लिट में आप पूरे वीडियो को दो क, दो कट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो इतना सारा चीज़ आप DU RECORDER में एकदम फ्री में कर सकते हैं। आपको कोई ज़रूरत नहीं किसी रिकॉर्डर या किसी मतलब वो एडिटिंग टूल्स को ख़रीदने की, watermark भी नहीं आपको मिलता है। तो ये बहुत ही अच्छा मतलब एक तरीके से देखा जाए तो तरीका है DU RECORDER को यूज़ करने का। आपको यदि DU RECORDER नहीं मिलता है तो आप डिस्क्रिप्शन में मुझे मेरा नंबर है, आप उससे उस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए, मैं आपको DU RECORDER की जो एपीके फाइल है वो मेरे पास है, मैं आपको भेजूंगा। और आप गूगल में वैसे मेरे ख्याल से मिल जाता है। हाँ, आपको प्ले स्टोर से DU RECORDER नहीं मिलेगा, तो आप मुझसे ये DU RECORDER ले सकते हैं। <laughs> और मैं आपसे उस DU RECORDER के लिए कोई पैसे वैसे नहीं लूँगा। बस आप यदि वीडियो बनाते हैं तो ये आपने हमारे लिए बहुत ही अच्छा है, तो आप ज़रूर वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। और वीडियो video एडिटिंग आप सीखिए, और आपको कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम आती है आप मुझे फ़ोन कीजिए, मैसेज कीजिए। आप वैसे व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे मैं आपको रिप्लाई मैक्सिमम आधे घंटे के अंदर दे ही दूंगा। तो थैंक यू, जय हिंद।